हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। गुड मॉर्निंग, मैं हूं Dr. Raina Sarraff आपके साथ और स्वागत है आपका Unacademy UP exam channel पर। और टाइम हो गया है आज के एमसीक्यू सेशन का और मैंने आपसे बोला था कि हम लोग सारा नोट्स भी पढ़ेंगे और खूब सारे एमसीक्यूज भी करेंगे, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। सबसे पहले मेरा परिचय मैं आपको बता दूं, मैं हूं आपकी साइंस एंड टेक और इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट एक्सपर्ट और प्लस पे हमारा क्लास ऑलरेडी चल रहा है, ख़त्म हो चुका है इस महीने का कोर्स और आज तीस तारीख हो गई है, महीना भी ख़त्म, फेस्टिवल डेज आ रहे हैं और आप सभी को अभी से फेस्टिवल डेज की स्पिरिट के लिए बहुत बहुत सारी बधाई, ठीक है। और बाकी आप Unacademy पे बहुत सारे बेहतरीन प्लस Subscription से ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मेरा जो सेट रहेगा वो साइंस टेक, इकोलॉजी, एनवायरनमेंट और करंट अफेयर्स रहता है, ठीक है। और मेरा कोड है RAINA10, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, अच्छा फ़ायदा बहुत है भाई, फ़ायदा मत पूछिए, आप एक नहीं पचास बार वीडियो देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, लाइव क्लासेस हैं, आपके फेवरेट एडुकेटर के साथ आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज है, क्विजेज है, इतना कुछ है कि आप सोचेंगे कि यार हम क्या-क्या कर लें इतने कम समय में, ठीक है। और शुल्क कितना है, मात्र तीन सौ सत्तर रुपये महीना। तो जल्दी से अगर अभी तक आपने हमारा channel सब्सक्राइब नहीं करा है और अभी तक अगर आपने Unacademy ऐप डाउनलोड नहीं करा तो फटाफट उसको कर लीजिए। चलिए टाइम हो गया है हमारी क्लास को शुरू करने का और एक मिनट में बस लूंगी ये देखने के लिए कि हमारे साथ ऑनलाइन कौन-कौन से बच्चे जुड़ गए हैं। और पहला डिसलाइक क्लास शुरू होने से पहले ही, भाई वाह भाई वाह भाई वाह भाई वाह <laughs> भाई वाह, मजा आ गया भाई, बहुत बढ़िया। चलिए अभी मुझे बच्चों का किसी का कमेंट तो नहीं दिख रहा है, पर मैं, hello Sandeep ji, good morning. पहला डिसलाइक भाई बहुत बढ़िया, यही कर सकते हैं नीच लोग जो होते हैं, उनको कुछ समझ नहीं आता ना जब, तो वो यही यही चेष्टाएं करनी शुरू कर देते हैं। <laughs> चलिए कोई बात नहीं।
नेक्स्ट हमारा आज का जो पहला क्वेश्चन है बच्चा, आज फ्राइडे है और आज बहुत सारे एमसीक्यूज कराते हैं हम लोग आपको। अच्छा, थ्योरी में बहुत कुछ बता चुकी हूँ। थ्योरी में इस हफ्ता मैंने आपको अर्थ का ओरिजिन बता दिया है, सोलर सिस्टम का ओरिजिन बता दिया है, थ्योरीज करवा दी हैं, प्लैनेट्स के बारे में आपको थोड़ा सा चर्चा हम लोगों ने कर लिया है, और उसके अलावा मैंने आपको कुछ कुछ महत्वपूर्ण जो बीच बीच में डिस्कशंस होते रहते हैं वो आपको मैंने बता दिया। आपको मैंने सूर्य का पूरा इंटरनल स्ट्रक्चर बता दिया। आ, मैंने आपको कल बादल आ, उसका कल जो हमने क्लास लिया था तो कल मैंने आपको भूकंप का कि अर्थक्वेक कैसे आता है। हेलो वारिस अली जी, गुड मॉर्निंग। ठीक है, और कल मैंने आपको अर्थक्वेक से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चंस करवाए थे, क्वेश्चंस भी कराए थे और बहुत सारा आपको नोट्स बनवाया था आधे पौने घंटे का। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आपको काफ़ी अच्छा कंटेंट मिल रहा है धीरे धीरे, है ना। और फ्राइडे को मैं केवल सिर्फ एमसीक्यू कराती हूँ, जिसके अंदर आपके पुराने एमसीक्यूज, कुछ एनसीईआरटी के नए एमसीक्यूज आपको लगातार यहाँ पर मिलेंगे। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, हेलो राघवेंद्र जी, गुड मॉर्निंग, नमस्कार सभी को हाथ जोड़कर प्रणाम, बहुत बहुत नमस्कार। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर करिए। चलिए आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है। Hello Dev ji, Dev ji good morning, good morning, good morning, good morning, बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। चलिए बच्चे, इक्वेटर किसको बोलते हैं? हाँ, आज आज फ्राइडे है, आज थ्योरी नहीं कराएंगे, आज बस, बस एमसीक्यू एमसीक्यू करेंगे। और थ्योरी का हमारा आधे घंटे का पौने घंटे का क्लास चलता है डेली। जो बच्चे मेरी डेली क्लास ले गए, जैसे देव जी लेते हैं, राघवेंद्र जी लेते हैं, डेली वो मेरा क्लास लेते हैं, उनको पता है कि मैं पहले थ्योरी कराती हूँ आप लोगों को और उसके बाद एमसीक्यू। आज फ्राइडे है और आज टोटल एमसीक्यू करेंगे, देखते कितने लोग रेडी हैं। वारिस अली जी, मैं चैप्टर वाइज कोशिश करती हूँ, लेकिन कई बार मिक्स हो जाता है बीच बीच में, तो उसके लिए एक्सक्यूज करिएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने एनसीईआरटी से पूरा क्वेश्चंस बनवाया हुआ है और जब क्वेश्चंस कम हो जाते हैं तो हम बीच बीच में और भी क्वेश्चंस, पुराने वाले क्वेश्चंस डाल देते हैं एग्जाम्स के, ठीक है। तो आप थोड़ा सा कॉपरेट करिएगा और लगातार हमारी सीरीज से बने रहिए। चैप्टर वाइज मैं कराती हूँ, चैप्टर वाइज मैं करा देती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ जी, तो इक्वेटर क्या होगा जी भैया बताइएगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देखते कितने लोग इसका सही जवाब देते हैं। इक्वेटर का मतलब है उत्तर और दक्षिणी ध्रुव, इमेजिनरी लाइन एक काल्पनिक रेखा में शामिल होने वाली उत्तर और दक्षिणी ध्रुव, एक बेल्ट है जो सैटर्न के चारों तरफ है, या ऐसी रेखा है जो अंगूठे के बीच पृथ्वी के मध्य से गुजर रही है। चलो यहाँ पर एक शॉर्ट नोट आपको दे ही देते हैं, एक शॉर्ट नोट आपको देते हैं बच्चा। यहाँ पर अगर मैं धरती की बात, धरती के ऊपर हम कुछ रेखाएं समझकर चलते हैं, है ना, एक बीच की रेखा होती है जीरो डिग्री पर और ये सबसे बड़ा एरिया होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, भूमध्य रेखा, है ना, यानी कि इक्वेटर। इसके ऊपर क्या आता है, ट्रॉपिक ऑफ ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और tropic of Capricorn, Arctic circle और एंटार्क्टिक सर्कल, ठीक है। तो ये एक हमारा डिवीजन है और ये ऐसा कुछ नहीं है कि हमने इसको जो है बच्चा कोई आ, मतलब एक लाइन बना रखा है, ऐसा कुछ नहीं है। लाइन वाइन हमने कुछ नहीं बना रखा है। हमने जो कर रखा है, हमने ये कर रखा है कि भैया हम इमेजिनरी जरूर मानते हैं उस चीज को, लेकिन वो दिखाई नहीं देती। हम मान के चल रहे हैं कि ये इतना जो एरिया आपका आएगा वो क्या आएगा जी, ये एरिया आपका आएगा imaginary line. So absolutely right Dev ji, Anita ji good morning. ये जो आपका हिस्सा बनेगा ये बनेगा बी, एक ऐसी काल्पनिक रेखा जिसमें दक्षिण और उत्तरी ध्रुव से हम इस लोगों को कनेक्ट कर देते हैं। बात समझ में आ रहा है जी? समझ में आ रहा है बात? और जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं करा है लाइक शेयर जरूर करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बच्चा ग्रेविटी यानी कि जो गुरुत्वाकर्षण है, एक मिनट स्पेलिंग गलत हो गया, जो गुरुत्वाकर्षण है आपका एक्सेलरेशन जो प्रोग्राम है, ठीक है, due to gravity at the equator, वो किस लिए होती है, किस हिसाब से होती है, बताइएगा जरा, बताइएगा बच्चा इसका आंसर बताइएगा। मेरा वॉइस आ रहा है ना आपको, प्रॉपर वॉइस आ रहा है बच्चों? इक्वेटर पर ग्रेविटी कितनी होती है, गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है? पोल से कम होता है, पोल से ज्यादा होता है, पोल्स के बराबर होता है, या डिपेंड ही नहीं करता, ये डिपेंड ही नहीं करता है? जल्दी से बताइएगा इसका आंसर। ये बच्चा आपके पुराने पेपर्स का क्वेश्चन है, आपके पेपर्स में आया हुआ है ये क्वेश्चन। और आपको बता दें जिन्होंने मेरा पुराना वीडियोस नहीं देखा, कल का वीडियो यार जरूर देख लेना। अर्थक्वेक पूरा समझाया है, कैसे अर्थक्वेक आता है, कितने तरह के अर्थक्वेक्स होते हैं, धरती का अंदर का स्ट्रक्चर से कैसे डिपेंड करता है, बहुत जबरदस्त पॉइंट्स मैंने आपको कल बताए थे। चलिए सबसे पहले जवाब आ गया है राघवेंद्र जी का। इक्वेटर पे, इक्वेटर पे क्या डिपेंड करता है कि नहीं करता है, ये बता दीजिए बस। एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली राइट, बिल्कुल यार, पूरी धरती पर जो हमारा ग्रेविटी है वो सेम रहता है जी, जिसको आप क्या बोलते हो, छोटा वाला जी, जिसकी कांस्टेंट वैल्यू कितनी होती है, 9.8। एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली राइट। चलिए ये कल ही पढ़ाया है मैंने, कल ही पढ़ाया है ये अर्थक्वेक जब कल पढ़ा रही थी, the Pacific ring of fire, बताइए किससे एसोसिएटेड है, कल ही पढ़ाया है मैंने आपको ये।
बच्चों मंडे का क्लास क्योंकि अब दो दिन, हाँ absolutely right Dev ji, absolutely right, constant होता है 9.8 और इसीलिए जो है बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, बिल्कुल सही बोल रहे हैं बच्चा। और देखिए जब आप डेली क्लास में आया करेंगे ना तो आपको धीरे धीरे बहुत सारी चीजें रिवाइज हो जाएँगी, लर्न हो जाएँगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपका ज्योग्राफी इतना अच्छे से तैयार हो गया कि आप कोई भी क्वेश्चन चुटकी बजाते ही दे दीजिए, आपको उसका आंसर पता होगा। मतलब आप इस लायक हो जाएँगे कि मान लीजिए कहीं पर गैस भी लगाना पड़े ना तो आप अकलमंदी वाला गैस लगाएँगे, ये मेरा गारंटी है। तो डेली क्लास बच्चा देखिए सफल होने के लिए स-, ब-, ब-, ये नहीं कि एक ही दिन में आपने 16 घंटे पढ़ाई कर ली, नहीं। अगर आप डेली 2 घंटे भी कंसिस्टेंटली पढ़ते हैं ना तब भी आपकी सफलता के चांसेस 70% बढ़ जाते हैं। ये मैं नहीं बोल रही, ये मैं बिल्कुल नहीं बोल रही, ये साइंटिस्ट बोलते हैं, ठीक है। मैं ऐसी बड़ी-बड़ी बातें नहीं करती हूँ। <laughs> चलिए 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 भैया, मैं पीएचडी स्कॉलर हूँ तो इतना तो जानती हूँ कि फर्क पड़ता है अगर आप डेली पढ़ते हैं। एक ही दिन में खा लीजिए या धीरे धीरे बॉडी बनाइएगा, तो बॉडी बिल्डिंग करनी है तो एक ही दिन में सारा प्रोटीन खा जाओगे क्या? नहीं खा सकते ना, तो धीरे धीरे करना पड़ता है ना काम को, तो ऐसे ही होता है यहाँ पर भी, बिल्कुल धीरे धीरे। चलिए, volcanoes and earthquake, absolutely right, बिल्कुल सही। सबसे बड़ा एरिया है, मैंने आपसे कल बोला था कि दुनिया में 60 से 70% जो भूकंप आते हैं, जो कारण है भूकंप का, फॉल्ट लाइन वाला जो भूकंप है वो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर से एसोसिएटेड है। चलिए बच्चों, जलनाद, जलनाद, ऐश्वरी, कौन सी रिवर ऐश्वरी बनाती है? मुहाना आगे जिसको आप बोलते हो, कौन सी रिवर मुहाना बनाती है? गंगा है, ताप्ती है, गोदावरी है कि महानदी है? देखिए आज फ्राइडे है और आज फ्राइडे मैं एमसीक्यू एमसीक्यू कराती हूँ। आज, आज जो है ना पूरा हफ्ता आपको पढ़ाते हैं, 5 दिन पढ़ाते हैं, एक दिन एमसीक्यू कराते हैं बहुत सारे और एक दिन आपको रेस्ट देते हैं। चलिए राघवेंद्र जी ज-, जल्दी से जवाब दीजिए बच्चा। ऐश्वरीज मुहाना, कौन सी नदी मुहाना बना रही है? गंगा, ताप्ती, गोदावरी, गोदावरी या महानदी?
चलिए राघवेंद्र जी का जवाब आ गया है ए गंगा। और किसी बच्चे का जवाब? एनीबडी ऑफ यू? नेक्स्ट बच्चा देखो, पढ़ाई करना एक चस्का होता है, अगर ये लग जाए ना तो आपको सफल बना के जाएगा, याद रखना मेरी बात। छोटी सी बात है लेकिन बहुत बढ़िया बात आपको बता रहे हैं। सफल होने के लिए कोई घुट्टी नहीं होता है, सफल होने के लिए डेली एक, एक डिसिप्लिन बहुत जरूरी है। आ, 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 राघवेंद्र जी का ए, और किसी का कोई जवाब नहीं। चलिए मैं बता देती हूँ बच्चा, इसका सही जवाब है ताप्ती। मुहाना बनाने वाली नदी ताप्ती है। गंगा की तो ट्रिब्यूटरीज फैल जाती हैं चारों तरफ, सबसे बड़ा डिस्ट्रीब्यूटरी सिस्टम है इसका। एक्चुअली जलनाद का जो मुख होता है वो ताप्ती नदी का है। चलिए बच्चों, हमारी अर्थ का कितना एरिया डेजर्ट में है? हमारी अर्थ का तीन ही ऑप्शन है बस उसके। हमारी अर्थ का कितना लैंड सरफेस डेजर्ट है बताइएगा। एक दसवां, एक पांचवा या एक तिहाई। और आपको पता है अभी अंकटैड ने आपकी United Nation to combat desertification है ना, उन्होंने अभी डेजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए भी, यानी कि आपको पता है UP में आपके सीएम जी जो आपके योगी आदित्यनाथ जी ने अभी बहुत सारा पेड़ लगाया था लाखों में, याद है आपको कि नहीं याद है? अभी पिछले कुछ महीनों पहले की ही है ये, ठीक है, जब कोरोना का लॉकडाउन खुला था और हम लोग बढ़ते हुए अब हर साल जो आपकी वानिकी रिपोर्ट आती है तो उसमें क्या बोला गया है कि कम से कम इंडिया में जो आपका कवर्ड एरिया है फॉरेस्ट का वो कितना होना चाहिए, 33% होना चाहिए। अभी हम कम है तो हो सकता है कि अब हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लें। और इसी मुहिम में लखनऊ के पास जो आपका एरिया है तो वहां पर, अ, जो है बहुत सारे बच्चों, अ, वन ये पेड़ लगाए गए हैं, ठीक है। तो डेजर्टिफिकेशन के ऊपर हमारी अंतर्राष्ट्रीय बहस भी चलती रहती है, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है। इसका सही आंसर है सी, 1/3। अर्थ का लैंड सरफेस का कितना एरिया आपका डेजर्ट है? देखिए कितना साधारण क्वेश्चन है, फिर भी कई बार गलत हो जाता है। तो बच्चा इसीलिए आप इसका डी ऑप्शन 1/8 था, लेकिन डी इसका राइट आंसर नहीं है, इसका सही ऑप्शन है 1/3। तो प्लीज ऐसे क्वेश्चंस को आप अपने पास नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए बच्चों, हमारी पूरी दुनिया के अंदर कितना फ्रेश वाटर है जो बर्फ में पानी के रूप में जमा हुआ है? सा-, बहुत बढ़िया, साफ पानी बर्फ में जमा हुआ है, मतलब अगर वो पिघल जाए तो बिल्कुल ताजा पानी आपको पीने को मिल जाएगा। बताइए जी।
जिन बच्चों ने मेरा इस हफ्ते का सारा वीडियोस मिस कर दिया है, पूरा सोलर सिस्टम से लेकर और अर्थक्वेक तक का, तो प्लीज वो पूरी वीडियोस देख लें ताकि उनके कंसेप्ट रेडी हो जाए, ताकि उनके नोट्स बन जाएं। बताइए बच्चों, कितना परसेंट दुनिया का फ्रेश वाटर, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन आपको UP based, state PCS based और बहुत सारे क्वेश्चंस पेपर आते हैं, उनके अंदर ये क्वेश्चंस आपको नजर आएंगे। बताइए किसका सही जवाब आ रहा है जी, जल्दी। अब बच्चों अगर क्वेश्चन गलत होते हैं तो यार कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम, क्वेश्चन गलत ही तो हो रहे हैं, हम कोई फांसी नहीं दे रहे आपको। आप बैठिए पढ़िए, क्वेश्चन गलत हो सही हो कोई दिक्कत नहीं। बच्चा इसका सही जवाब है, मैं बता देती हूँ आपको, इसका सही जवाब है सेवेंटी परसेंट। हमारी पूरी दुनिया का सत्तर प्रतिशत जो जल है वो ग्लेशियर्स के रूप में, एब्सोल्युटली राइट वारिस अली जी, वेरी गुड वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब है आपका। सत्तर प्रतिशत जल जो है वो मीठा पानी जो है वो हिम नदियों के रूप में संग्रहित हो गया है, सेवेंटी परसेंट, ठीक है। और आपको पता है ना कि ग्लोबल वार्मिंग के चलते, वैश्विक ऊष्मा के चलते बच्चों ये धीरे धीरे जो आपके ग्लेशियर्स हैं वो पिघलना शुरू हो गए हैं। चलिए बच्चा, धरती का जो सरकमफ्रेंस है, जो परिधि है, टोटल लगभग कितनी होगी बताइएगा। धरती की जो परिधि है वो लगभग कितनी होगी? तेरह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार या तीस हजार? जल्दी से बताएं बच्चा, सुपर फास्ट सेशन करेंगे हम इसको, जल्दी जल्दी आपका जवाब आना चाहिए। बच्चा धरती का सरकमफ्रेंस लगभग कितना है आपके अकॉर्डिंग, कितना पढ़ा है आपने? चलिए मैं ही बता देती हूँ, किसी का जवाब मुझे आता है। एक्चुअली आपके पास दस सेकंड लग जाते हैं मेरा स्टेटमेंट पहुंचने में, you have to wait for ten seconds. और बच्चा अगर अभी तक भी आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए यार जल्दी जल्दी से। आ, किसी का सही जवाब नहीं, चलिए मैं बता देती हूँ, तो राइट आंसर इज लगभग पच्चीस हजार किलोमीटर का परिधि है पूरे अर्थ का, और सबसे बड़ा जो चक्कर है, जो सबसे बड़ा सर्किल है, वो आपका इक्वेटर है, यानी कि भूमध्य रेखा है। चलिए बच्चा, मरुस्थलीकरण को कम करने के लिए क्या करना चाहिए?
सबसे बड़ा जो कारण है मरुस्थलीकरण का, डेजर्टिफिकेशन का, वो क्या है बताइए। प्लगिंग गलीज, गलीज आपका होता है ना मिट्टी का जो कटान होता है उसको हम गलीज कहते हैं। ओवर ग्रेजिंग, ओवर ग्रेजिंग मतलब बहुत ज्यादा चा, चारा चरने वाले जगह। कंटूर प्लॉइंग, कंटूर प्लॉइंग होता है ऐसे गिरते हुए जो खेत होते हैं जहां पर ऐसे सीढ़ी नुमा जिनको खेत बोला जाता है, सीढ़ी नुमा खेत, तो वो होते हैं कंटूर प्लॉगिंग। और फॉर्मिंग शेल्टर बेल्ट्स। बताइएगा बच्चों आपको क्या लगता है कि डेजर्टिफिकेशन में इन सब में सबसे बड़ा कारण कौन सा है, बताइएगा जरा। गलीज मैंने आपको कल भी बताया था गलीज के बारे में, गली गली गली, जी यू डबल आई, ये गली वो वाली गली नहीं है जो आपके घरों में है, ये गली दूसरी वाली गली है। Checking, over grazing, contour ploughing, shelter belt बनाना या गली का निर्माण होना, इसमें से डेजर्ट बनने का सबसे बड़ा कारण क्या है बताइएगा। आपको मैं बता देती हूँ बच्चों, इसमें जो डेजर्टिफिकेशन का जो सबसे बड़ा कारण बोला गया है वो है आपका ओवरग्रेजिंग। अगर कहीं पर चारा ग्रह ज्यादा बनाए जाएंगे तो वो सारी हरियाली जो है जानवर खा जाएंगे और वहां से जो छोटी छोटी घास है जो मिट्टी को बांध कर रखती है, आपको पता है ना बच्चों, जो ये घास होती है जिसको आप धूप घास बोलते हो, अगर इस सारी घास आप उखाड़ ले तो वहां से मिट्टी का जो कटान है बहुत तेजी से होगा। और मिट्टी का कटान सबसे बड़ा रीजन होता है क्योंकि सारे जो मिनरल्स होते हैं, जो टॉप सॉइल होती है मिट्टी की, है ना, जिसको आप क्या बोलते हो, ह्यूमस बोलते हो, तो बच्चा वो पूरी की पूरी सॉइल आपकी निकल जाती है। तो इसी वजह से जो डेजर्टिफिकेशन है वो बहुत तेजी से बढ़ता है। ठीक है, मैंने पूरा बता दिया आपको कि चारागाह बहुत ज्यादा होने से जो आपकी दूब घास है वो टॉप सॉइल जो है आपकी मिट्टी की जो सबसे ऊपर की जो टॉप सॉइल जिसको आप ह्यूमस बोलते हो वो निकल जाएगी, सारे सारे मिनरल्स बह जाएंगे और उसी को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा, उसी को हम लोग बोलते हैं मरुस्थलीकरण। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है बच्चों, समुद्र में तैरते हुए हिमखंड में इसका द्रव्यमान कितना पार्ट ऐसा है जो सरफेस के ऊपर आपको दिखाई देता है? आइसबर्ग का कितना पार्ट आपको ऊपर दिखाई देता है तैरता हुआ, बताइएगा। एक पार्ट, दो पार्ट, चार पार्ट या छह पार्ट? मतलब आपने देखा है ना बड़े बड़े बर्फ के टुकड़े आर्कटिक की तरफ, ग्रीनलैंड की तरफ, अलास्का की तरफ, एंटार्क्टिका की तरफ बच्चा वहां पर जो है लगातार गिर के टूट के रहते हैं। तो कितना आइसबर्ग का क्या हमने एक बना रखा है नियम, एक प्रिंसिपल हमने बना रखा है कि भैया आइसबर्ग का इतना हिस्सा आपको दिखाई देता है और बाकी हिस्सा अंदर रहता है। बताइएगा बच्चा कितना हिस्सा बाहर रहता है और कितना हिस्सा अंदर रहता है। और अगर अभी तक भी आपने वीडियो को लाइक का बटन नहीं प्रेस करा है, अच्छा लगे तो जरूर लाइक करिएगा। बताइए बच्चा जल्दी से क्विकली तीस सेकंड के अंदर आंसर देने की कोशिश किया कीजिए।
कोई प्रॉब्लम नहीं है। आइसबर्ग का बच्चा अगर ये पानी है तो आइसबर्ग का नौ हिस्सा नीचे होता है और एक हिस्सा ऊपर होता है है ना? तो मतलब अगर मैं आइसबर्ग को पूरे टुकड़ों में बांट दूं तो केवल एक पार्ट आपको दिखाई देगा, ऊपर जो दिख रहा है वो केवल एक पार्ट है। कहते हैं ना यार समस्या आइसबर्ग है, तुमको जितना दिखाई दे रहा है ना उससे कहीं ज्यादा बड़ी समस्या है। तो इसीलिए जो है बच्चा आइसबर्ग का जो है ऊपर ऊपरी हिस्सा कितना आपको दिखाई दे रहा है, केवल एक हिस्सा आपको दिखाई देगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, एक दिन आपकी डेट में कब बढ़ जाता है? बहुत अच्छा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इंटरनेशनल डेट लाइन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। डेट जो डेली का डेट जो बढ़ता है ना आपका दिनांक, तो वो कैसे बढ़ता है, कब बढ़ेगा? जब इक्वेटर नॉर्थ से साउथ से नॉर्थ जाएगा तब एक दिन बढ़ेगा। आपने पढ़ा है ना कि हमारे अर्थ पर एक बीच में इंटरनेशनल आइडियल चलती है, है ना? और उसके इधर आपने देखा होगा जैसे हम जब धरती हम अपनी इंडिया के बारे में बताते हैं तो टाइम जोन कैसे लिखते हैं, five plus five thirty New Delhi Mumbai Kolkata लिखते हैं कि नहीं लिखते हैं बताओ, लिखते हैं ना? तो ये जो प्लस फाइव थर्टी है, प्लस फाइव थर्टी का मतलब कि आप आइडियल इंटरनेशनल डेट लाइन से साढ़े पांच घंटा आगे चल रहे हो। माइनस का मतलब कि आप आइडियल से साढ़े पांच घंटा पीछे चल रहे हो। तो हर देश का बच्चा एक देशांतर होता है, एक देश से दूसरे देश में जो टाइम जोन अलग हो जाते हैं, वही आपसे पूछा जा रहा है। आइडियल हम इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं बच्चा? आइडियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं जी? आइडियल। चलिए आज आपको आइडियल का ही कंसेप्ट थोड़ा सा बता देती हूँ मैं। रेडी हैं? पहले आप इसका जवाब दो मुझे, पहले आप मुझे इसका जवाब दो, उसके बाद मैं आपको आज इंटरनेशनल डेट लाइन का कंसेप्ट बताऊंगी। चलिए जल्दी करिए, फटाफट से ट्राई करिए आंसर देने का। किसी का सही जवाब चलिए मैं बता देती हूँ। इक्वेटर, जब इक्वेटर को क्रॉस किया जाता है तब आपका डेट बढ़ता है। बात समझ में आ गई बच्चा? चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि डेट्स कैसे बनती हैं, कैसे बनती है, डेट कंसेप्ट क्या है, इंटरनेशनल डेट कंसेप्ट आपका क्या है। बच्चा जब इक्वेटर से हम इधर से उधर जाते हैं, रेडी है सारे बच्चे?
चलिए आ जाइए जरा, आप जरा थोड़ा ध्यान यहाँ लगाइएगा, जो बच्चे इधर उधर हो गए फटाफट से आ जाओ भाई। आपको बता देते हैं डेट लाइन क्या होती है। अंतर्राष्ट्रीय समय सीमा या समय रेखा हम इसको बोलते हैं, इंटरनेशनल डेट लाइन, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा, ठीक है बच्चों। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये, ध्यान से सुनिएगा, बस पांच मिनट लूंगी, ज्यादा समय नहीं लूंगी इसको पढ़ाने में आपको। बच्चों ये काल्पनिक रेखा है सबसे पहले, it is a imaginary line, please note कर लीजिए आप भी अपनी अपनी कॉपीज में, ये एक इमेजिनरी लाइन है, ठीक है। और ये कहां से कहां तक दौड़ती है जी? नॉर्थ पोल से साउथ पोल तक, यानी कि उत्तरी ध्रुव से और दक्षिणी ध्रुव तक बच्चा ये दौड़ती है, ठीक है। जब आप आइडियल को क्रॉस कर लेते हो तो डे और डेट दोनों बदल जाते हैं, ठीक है। जब आप इसको वेस्ट की तरफ, ईस्ट से वेस्ट की तरफ आप जाते हो तो ये बढ़ जाएगा, और जब आप इसे वेस्ट से उल्टी तरफ आप आओगे तो ये एक घट जाएगा। आ गई बात समझ में? इतनी बात समझ में आ गई? यहां तक किसी बच्चे को कोई परेशानी? बहुत छोटी सी बात है लेकिन आप याद रख सकते हो उसको बहुत इजीली। चलिए अब मैं आपको आगे थोड़ा सा और बताती हूँ उसके अंदर। बच्चा इसकी जो लोकेशन है डेट की, डेट की जो लोकेशन होती है ये ग्रीनविच मीन जीएमटी जिसको आप बोलते हो, क्या बोलते हो जी? ग्रीनविच मीन टाइम, उसके 180 डिग्री ईस्ट या 180 डिग्री वेस्ट पर होती है, ठीक है। और इसी से जो आपके देशांतर है, जिसको आप क्या बोलते हो बच्चा, देशांतर बोलते हो ना, कितने डिग्री लॉन्गिट्यूड है, कितने डिग्री, देखिए बीच का एक लाइन जाता है, कितने डिग्री आपका लॉन्गिट्यूड जा रहा है, कितने डिग्री आपका लैटिट्यूड जा रहा है, ठीक है। तो ये आपका जो बनता है इसी से आपका डेट चेंज हो जाता है, ठीक है। सबसे पहले बच्चों ये कंसेप्ट हमें मिला था 1884 में। सन कौन से सन में कंसेप्ट हमको मिला था? 1884 में मिला था। एक कॉन्फ्रेंस हुआ था वॉशिंगटन में, यानी कि अमेरिका में।
ठीक है। और 24 घंटे का एक क्लॉक तैयार करा गया था बच्चों, 1884 की आपसे मैं बात कर रही हूँ। एक क्लॉक तैयार करा गया था आपका, है ना, ताकि सारे देशों की जो डेट लाइन है उसको फॉलो करवाया जाए। चलिए एक मिनट, मैं आपका एक, एक इमेज इसमें लगाती हूँ, जरा दो मिनट रुकिएगा। हाँ अभी रुकिएगा बच्चों, मैं आपके साथ ही हूँ। मैं एक मिनट इसके अंदर एक डेट डायग्राम आपका लगाती हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए कि हम लोग ये इंटरनेशनल डेट लाइन का जो कंसेप्ट है उसको किस तरीके से पकड़ के चलेंगे, आपको याद भी हो जाएगा ये। बस दो मिनट लगेगा मुझे। बच्चा मैं एक इमेज लगा रही हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि इंटरनेशनल जो डेट लाइन है हमारा, ठीक है, वो कैसे चलता है। आपको स्क्रीन नहीं दिखाई दे रहा, बस एक मिनट मैं पीछे जरा फाइल लगा रही हूँ, इसलिए स्क्रीन एक मिनट हटा दिया है क्योंकि मुझे डायग्राम बनाने में ना बहुत समय लग जाएगा, तो इसलिए मैं आपको समझा देती हूँ कि किस तरीके से हम लोग डेट को कंसिडर करेंगे। नहीं मेरा मन करा, आज मेरा मन था एमसीक्यू कराऊँ आपको, लेकिन कोई बात नहीं, चलो कंसेप्ट समझना भी बहुत ज़रूरी है। चलिए जी, हो गया आपका रेडी, आपका फाइल रेडी हो गया है।
चलिए जी बच्चा आपको दिखाई दे रहा है? कैन यू सी इट? हाँ आपको दिख रहा है बच्चा, ठीक है। देखिए अब आपको सामने डायग्राम दिख रहा होगा, ये आपकी पूरी धरती है, ठीक है। और मैंने आपसे बोला था कि इस धरती पर आपके थोड़े कुछ कुछ रीजंस हैं। क्या है जी? रीजंस हैं आपके। रीजंस माने के एरिया। अब जैसे कि एक हमने बीच का ले लिया इक्वेटर, इक्वेटर से ऊपर हमने क्या ले लिया जी? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ले लिया, है ना, यानी कि आपकी कर्क रेखा, नीचे आपकी मकर रेखा आ गई सदर्न जोन में 23 एंड हाफ डिग्री साउथ। उसके बाद 66 एंड हाफ डिग्री पर आपके आ, आ गया आर्कटिक सर्कल यानी कि फ्रिजिड जोन। फिर नीचे आपका साउथ पोल पर आ गया अंटार्कटिक सर्कल, है ना, और ये भी आपका क्या हो गया, फ्रिजिड जोन आपका हो गया। बात समझ में आ रही है? अब अगर मैं आपको सनलाइट के माध्यम से बताऊं कि कौन से एरिया में कितनी सनलाइट आपकी आ रही है, तो आपको सामने डायग्राम में बहुत अच्छे से दिख रहा होगा कि बच्चा जब सूर्य की रेखा आती है तो डायरेक्टली इक्वेटर पर यानी कि भूमध्य रेखा पर सीधा सीधा अफेक्ट कर रही है। बात समझ में आ रहा है? ठीक है। उसके बाद सबसे कम कहां पर आ रहा है जी? आर्कटिक सर्कल, वो भी देखिए यहाँ पर जहां मैंने लाल निशान जस्ट बनाया है, सबसे कम जो आपकी सूर्य की जो गर्मी है सबसे कम आपकी यहाँ आएगी, जो डायरेक्ट रेज है, ऐसे यहाँ साउथ पोल की तरफ आएंगी, ठीक है। अच्छा, अब मैंने आपसे बताया था कि जब आपका एक चक्कर पूरा हो जाता है 24 घंटे में, है ना, एक घंटे में बच्चा 15 डिग्री धरती जो है वो क्रॉस कर लेती है, यानी कि 4 मिनट में 1 डिग्री, फोर मिनट्स, फोर मिनट में कितने सेकंड हो गए जी? 240 सेकंड के अंदर आपकी जो धरती है वो 1 डिग्री घूम जाती है। ये बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट्स मैं आपको बता रही हूँ, ये पेपर में आता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप ध्यान में रखिए, ठीक है। अच्छा जी, अब धरती वेस्ट से ईस्ट घूम रही है, है ना, एवरी 15 सेकेंड एक घंटा बढ़ जाता है, हर 15 डिग्री पर एक घंटा आपका बढ़ जाएगा। प्लीज नोट करिए, हर 15 डिग्री पर एक घंटा आपका बढ़ जाएगा। तो इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं कि जो जीएमटी, जो बीच में हमने एक लाइन इमेजिन करी है, ऐसी कोई लाइन है नहीं लेकिन हमने इमेजिन करा है, जब हम उसके पूर्वी तरफ देखते हैं तो वहां पर सन पहले दिखता है और वहां टाइम ज्यादा होता है। जब हम उसके वेस्ट तरफ जाते हैं तो वहां पर सूर्य बाद में दिखाई देता है और वहां पर टाइम लूज कर देते हैं, यानी कि वहां पर हम और पीछे समय के चले जाते हैं, ईस्ट में आगे चले जाते हैं और वेस्ट में टाइम से पीछे चले जाते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये आपका पूरा बच्चे, ये देखिए प्राइम मेरिडियन 0 डिग्री इक्वेटर से। अब देखिए अगर आप इससे इधर जाएंगे ईस्ट की तरफ तो आपका समय, आप समय में आगे जाएंगे। अगर आप यहाँ से ट्रैवल करते हैं, मान लीजिए आप इंडिया से अमेरिका जा रहे हैं, है ना, या आप इंडिया से साउथ अमेरिका जा रहे हैं या आप सेंट्रल अमेरिका जा रहे हैं, तो आप समय में उल्टा पीछे चले जाएंगे, है ना, आप समय में उल्टा, यानी कि अगर आपने ये बॉर्डर क्रॉस करा तो आपकी डेट बढ़ जाएगी, अगर आप इससे पीछे चले जाएंगे तो बच्चा आपका जो एक डेट है वो घट जाएगा। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है। और अब बच्चों चार बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं आपकी, कनाडा, यूएसए, चाइना और रशिया। कनाडा, यूएसए, चाइना और रशिया, ये चारों का पूरे देश में, जैसे हमारे इंडिया में एक ही टाइम जोन चलता है जी प्लस फाइव थर्टी, ऐसा यहाँ नहीं होता है। यहाँ पर बच्चों बहुत सारे टाइम जोन्स हैं और रशिया के पास सबसे मैक्सिमम टाइम जोन से मैं आपको बता रही हूँ, क्वेश्चन आता है पेपर में, किसके पास सबसे ज्यादा टाइम जोन है बच्चा? सबसे ज्यादा टाइम जोन है आपके रशिया के पास। कितने टाइम है? नाइन जोन्स है उसके पास। अकेले रशिया में आपको नौ अलग अलग एरियाज मिल जाएंगे जहां पर एक ही तारीख में अलग अलग समय हो रहा होगा। अब बात करते हैं इंटरनेशनल डेट लाइन की, तो इंटरनेशनल डेट लाइन यानी कि अगर आप 180 डिग्री ईस्ट में जाएंगे तो आप एक डेट आगे चले जाएंगे, अगर आप वेस्ट में जाएंगे तो आप एक डेट पीछे चले जाएंगे। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है। और बच्चों आपको मैं बता दूं, इंटरनेशनल डेट लाइन कोई सीधी लाइन नहीं है, काल्पनिक रेखा है, मैं बार बार बता दे रही हूँ। ये किस किस से बीच से पास होती है, ये क्वेश्चन आपका पेपर में आता है। बीजिंग, फिजी और टोंगा, ये आइलैंड्स के नाम है जहां से बच्चा ये रेखा जो है आपकी पास होती है। प्लीज आप अपनी अपनी कॉपीज में ज्यादा आपको कुछ नहीं लिखना, बस जो जो मैं बताती जा रही हूँ, जितना मैं डिक्टेट कर रही हूँ उतना आप नोट करते हुए चलेंगे। ये देखिए बिल्कुल साधारण सा डायग्राम है। जब आप वेस्ट से ईस्ट में जाएंगे, है ना, तो आप दिन एक दिन कम पीछे चले जाएंगे। जब आप ईस्ट से वेस्ट में जाएंगे, है ना, तो आपका एक दिन बढ़ जाएगा। वेस्ट से ईस्ट में एक दिन बढ़ेगा और ईस्ट से वेस्ट में एक दिन घटेगा। बस इतना सा डायग्राम आपको याद रखना है। और अच्छा लग रहा हो अगर सारा कंटेंट आपको तो लाइक जरूर करिएगा। अभी अभी एमसीक्यू बचे, अभी भागना नहीं है, एमसीक्यूज अभी हैं हमारे पास, ठीक है। मैंने सोचा आपको डेट लाइन का कंसेप्ट समझा दूं क्योंकि बच्चे पढ़ते नहीं है इस कंसेप्ट को, ठीक है। और आपको बता दूं बच्चों, international date line Pacific Ocean से पास होती है, इमेजिनरी लाइन है, ठीक है जी। क्लियर आ रही है बात समझ में? चलिए अब मैं वापस आती हूँ अपने एमसीक्यू सेशन पर। हाँ जी, तो यही आपसे मैंने क्वेश्चन पूछा था ना बच्चा, यही तो क्वेश्चन था हमारा कि अगर आप आ, एक दिन बढ़ेगा कब? जब आप इक्वेटर को पार करेंगे। कब बढ़ेगा एक दिन? जब आप इक्वेटर को पार करेंगे। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ठीक है, साउथ टू नॉर्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, जब मून सूर्य और अर्थ के बीच में आ जाता है, पृथ्वी और सूर्य के बीच में जब चंद्रमा आ जाता है तो उसको आप क्या कहते हैं, बताइएगा।
बताइए बच्चा, जब सूर्य और चंद्रमा, सॉरी चंद्रमा, सॉरी सूर्य और धरती के बीच में चंद्रमा आ जाए तो उसको क्या बोलेंगे? आज बिल्कुल भी जवाब नहीं आ रहे बच्चों के, सो गए हैं क्या बच्चे? आपको मैं बता दूं बच्चा कि अगर ऐसा होता है तो उसी को आप लोग क्या बोलते हैं? सूर्य ग्रहण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सूर्य ग्रहण बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चा, अगर लैटिट्यूड क्या होता है बताइए? अक्षांश कितना एंगल से, कहाँ से आप अक्षांश को मेजर करते हैं, उसका पॉइंट कहाँ से, जहां से मैंने अभी बताया ना आपको इतना डिग्री है इतना डिग्री, तो डिग्री कहाँ से मेजर करी जाती है ये बताइएगा। बहुत साधारण क्वेश्चन है। भूमध्य रेखा से, दक्षिणी ध्रुव से, पृथ्वी की धुरी से या नॉर्थ पोल से, बताइएगा बच्चा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ट्राई करिए, ट्राई करिए, ट्राई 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 जल्दी से। बहुत सारे बच्चे वीडियो तो देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं और जवाब भी नहीं देते हैं। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, इट्स ओके, इट्स ओके। चलिए मैं आपको बता देती हूँ, समय को नष्ट नहीं करते बच्चा। सारा जो आपका जो अक्षांश हम लोग मेजर करते हैं वो हम लोग करते हैं इक्वेटर से, ठीक है। और जो आप क्वेश्चन आपको साधारण लगते हैं ना ज्योग्राफी में, आप बात समझ के चलिए, वही क्वेश्चन आपको पेपर में जाकर फंसा देते हैं। बच्चों लटकती घाटी कहाँ पर मिलती है अक्सर, कौन से एरियाज में मिलती है लटकती घाटियां? लटकती घाटियां कहाँ मिलती हैं? पहाड़ों पर, आर्कटिक क्षेत्र में, ग्लेशियर वाले क्षेत्र में या तटीय वाले क्षेत्र में, बताइएगा। लटकती घाटियां आपको कहाँ मिलती हैं? हेलो अर्शदीप, मानसी जी, सौरभ जी, सौरभ पाल जी। <laughs> शायद देखने में लग रहा है कि हम ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं, ऐसा महसूस हो रहा है। <laughs> चलिए देव जी का जवाब आ रहा है, मेरे पे बड़े लेट आपके मैसेज आए। हाँ आ, देव बोल रहे हैं, मानसी बोल रही हैं कि मैम कोस्टल बेल्ट में हैंगिंग वैली होता है। नहीं नहीं नहीं, मैंने आपको पहले भी क्वेश्चन कराया था, ये क्वेश्चन आपका जाता है ग्लेशियर वाले एरिया में। कहाँ जाता है जी? ग्लेशियर वाले एरिया में जाता है ये हैंगिंग वैली, लटकती घाटियां। चलिए डेंड्रिटिक शब्द किससे जुड़ा हुआ है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आपके पहले कई बार ये पेपर में रिपीट हो चुका है ये क्वेश्चन।
बताइएगा जी, बताइएगा बताइएगा, फटाफट से बताइएगा। बकवास करने वाले बहुत आ जाते हैं यूट्यूब पर, जिनसे अभी हम दो क्वेश्चन पूछ लेना तो उनको पता नहीं चलेगा क्वेश्चन कहाँ से पूछा है। <laughs> और यहाँ पर जो है सजेशन देने आ जाते हैं। पीयूष जी नमस्कार। अरे भाई कहाँ हो पीयूष आप इतने दिनों से, और सारे टीचर्स की क्लास ले रहे हो आप, हमको सब पता है, हमको सब पता है आप कहाँ कहाँ क्लासेस ले रहे हो, सब सब खबर है हमको। <laughs> चलिए, डेंड्रिटिक वर्ड किससे जुड़ा है भैया? अरे यार इतना साधारण सातवीं क्लास की ज्योग्राफी का क्वेश्चन है ये, और फिर आप कहते हो कि मैडम हमको तो सब आता है, आप ये क्या पढ़ा रहे हो, हमको सब आता है, आप ये क्या पढ़ा रहे हो। इसलिए तो छोटी छोटी चीजें बताते हैं आपको, एनसीईआरटी की चीजें बताते हैं और बिल्कुल बेसिक चीजें आपको ज्योग्राफी पढ़ा रहे हैं ताकि आपको बेसिक क्लियर हो। क्यों जी? बिल्कुल ये गलत है। The right answer is river, नदियां। डेंड्रिटिक नदियों का प्रवाह कैसे होता है, वो कैसे कैसे उसकी ट्रिब्यूटरीज जाती हैं, so that is why dendritic शब्द जाता है यहाँ से, कैसे फैलाव हो रहा है नदियों का। हाँ पीयूष तुम बिजी थे, मेरी क्लास के लिए बिजी हो तुम, है ना? <laughs> चलो कोई बात नहीं, माफ किया जाओ, माफ किया, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं है। <laughs> ठीक है, आपको पर मैंने बहुत मिस करा। देखो मुझे अपने सारे बच्चों के नाम याद रहते हैं, और एक डिसलाइक आज आपको बता दे, क्लास शुरू होने से पहले एक डिसलाइक था। हाँ मैं खा में कोई किसी को मिर्चियां लगती हैं भाई यहाँ पर। <laughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला बच्चों देखो, आप मैंने इंटरनेशनल डेट लाइन पढ़ा दिया, एक बात मुझे फीडबैक तो दे दो यार कि जो मैंने अभी आपको डेट लाइन पढ़ाया कि डेट कैसे बदलता है, वो क्लियर था कि नहीं क्लियर था, ये बता दीजिए बस। कि जो डेट लाइन आपको पढ़ाया अभी, जो डेट समझाया, डेट कैसे बदलता है, तो वो क्लियर है कि नहीं क्लियर है?
अर्शदीप अभी जूम मीटिंग नहीं है, क्लियर है, ठीक है देव जी, क्लियर हो गया, चलिए सही है, सही है, सही है। आप बताइए कि जब धरती अर्थ से, अर्थ और सूर्य का मैक्सिमम डिस्टेंस होता है, ठीक है, यहाँ पर सूर्य है, ये धरती है और कक्षाओं में सब घूम रहे हैं, तो जो मैक्सिमम डिस्टेंस होगा धरती और सूर्य का, उसको क्या बोलेंगे बताइएगा। रविंद्र जी आ गए हैं, हेलो रविंद्र जी नमस्कार। ओके रविंद्र जी का आ गया है। Good morning Piyush ji, good morning. इतनी देर बाद गुड मॉर्निंग हो रहा है। चलिए जल्दी से जवाब दीजिएगा, बी बी बी। चलिए अब मैं आपको एक कंसेप्ट बताती हूँ, सामने डायग्राम देखिएगा, सामने डायग्राम वन टू थ्री, देखो भागा मत करो वीडियो से, ध्यान से देखा करो। एक डिस्टेंस ये है, एक डिस्टेंस ये है, ठीक है। दिस इज द दूर वाला पॉइंट, ये पास वाला पॉइंट। तो टू और थ्री का डिस्टेंस और वन और थ्री का डिस्टेंस, ठीक है जी। तो पहला जो डिस्टेंस है, द नंबर वन डिस्टेंस है ना, तो ठीक है, ये दोनों डिस्टेंस आपको दिखाई दे रहे हैं। तो एप्सिस का मतलब होता है एक्सट्रीम पॉइंट, यानी कि दूर के पॉइंट्स, है ना, और पेरी का मतलब होता है पास के पॉइंट्स, है ना। तो एपीलियन नियरेस्ट पॉइंट हो गया, पास, पी फॉर पेरीहिलियन और पास वाला पॉइंट, एपीहिलियन माने अलग वाला पॉइंट और दूर वाला पॉइंट। बात समझ में आ रहा है? तो बिल्कुल सही जवाब है सारे बच्चों का। पीयूष जी का जवाब सही, रविंद्र जी का जवाब बिल्कुल सही। नहीं नहीं सही नहीं, वो दूर का पॉइंट पूछ रहा है भाई। So the right answer for this question is क्या बनेगा?
क्या बनेगा भाई? एपीलियन। क्या बनेगा? एपीलियन। आप लोग गलत हो गए, एपीलियन बोला जाता है। देखिए इतना सा क्वेश्चन लेकिन गलत हो गया आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बच्चों, अर्थक्वेक को किससे नापते हैं? कल पढ़ा चुकी हूँ, कल पढ़ा चुकी हूँ, बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ कल। अर्थक्वेक का पूरा थ्योरी आपको कल पढ़ा दिया है, अर्थक्वेक कैसे आता है, कितने तरीके का अर्थक्वेक होता है, बताइएगा, फटाफट से आंसर दीजिए। बच्चा मैं आपके जवाब की वेट करती कहती हूँ। मानसी का जवाब आ गया है बी, रिक्टर स्केल, और, और देव जी का भी आ गया जी, एब्सोल्युटली राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, धरती का जो सबसे यूजेबल वाटर है जिसको आप यूज करते हैं उसका स्रोत क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइएगा। कौन से पानी को आप धरती के सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं? चलिए मैं ही बता देती हूँ, समय को वेस्ट नहीं करेंगे। अंडरग्राउंड वाटर, जो आपका नीचे से जो पानी निकाला जाता है, अंडरग्राउंड जो वाटर होता है। और अभी तक अगर किसी बच्चे ने हमारी वीडियो को लाइक नहीं करा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। चलिए बच्चों, रिफ्ट वैली कौन सी नदी के पास है? इनमें से कौन सी नदी रिफ्ट वैली के पास है बताइएगा। लूनी, चंबल, सोन, ताप्ती। हेलो यशराज ठाकर जी, नमस्कार, good morning, welcome to Unacademy UP exam. Hi, how are you? और बच्चे जिन लोगों ने अभी तक भी वीडियो लाइक नहीं करा, मैं बार बार चिताती हूँ, आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। रिफ्ट वैली के पास कौन सा है नदी? चलिए मैं बता देती हूँ, ताप्ती। अभी मैंने आपसे बोला कि ताप्ती नदी जो है उसी का ही आपका मुख नद भी है, है ना, यानी कि मुहाना भी है, और ताप्ती नदी में आपकी रिफ्ट वैली पे लाई करती है। चलिए बहुत बढ़िया।
बच्चों इस्थमस क्या होता है? इस्थमस कौन सा पार्ट है? नदी का मुंह जहां समुद्र से मिलता है, नदी की एक पतली सी पट्टी जो दो लैंड्स को बांट देती है, एक लैंड जो पानी के बीच में चल रहा है, समुद्र के बीच में एक पतला सा जगह नहीं होता जिसपे, जैसे कि राम सेतु है आपका, ठीक है, है ना, और या ऐसा लैंड जो दो बड़े बड़े लैंड्स को कनेक्ट कर रहा है, इस्थमस किसको बोलते हैं बताइएगा। रविंद्र जी आपका, आप हाँ आपका कोर्स का समझ नहीं आया मुझे, कोर्स का बताओ क्या बोल रहे हो आप? बच्चों ये इसका सही आंसर है आपका narrow strip of land dividing two ocean, यानी कि दो समुद्र के बीच में जो एक पतली सी पट्टी लगती है लैंड की। Thank you Yashraj ji, thank you so much. तो वो जो पतली सी पट्टी है ना आपकी, वो पट्टी ही क्या बोली जाती है? इस्थमस बोली जाती है। ठीक है, बात समझ में आ रहा है? चलिए बच्चों, वॉल्केनो सबसे ज्यादा कहाँ पर पाए जाएंगे? ज्वालामुखी विश्व में कहाँ होते हैं सबसे ज्यादा, कौन से एरिया में मिलेंगे आपको? ये मैंने पढ़ाया हुआ है कल की क्लास में। Unacademy रविंद्र जी, Unacademy कोर्स मेरा अब लॉन्च होगा दिवाली के बाद। और अभी आपको बता दें कि जो पिछले महीने हमने कोर्स लॉन्च करा था उसमें से UPPSC मेंस जो हुआ है इस साल का, उसमें छह मेंस के क्वेश्चन आए हैं, छह मेन के क्वेश्चन आए हैं UPPSC मेंस में, ठीक है, 2019 में जो हुआ है आपका। और अभी अभी Unacademy का जो हमारा नया प्लस कोर्स आने वाला है वो अगले महीने अब मेरा आएगा, मतलब अब नेक्स्ट मंथ आएगा, तो आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। इतने आप फ्री क्लासेस ले सकते हो Unacademy पर, बात समझ में आ रहा है? ठीक है, मेरा जो वीडियो का लिंक है, मतलब कि Unacademy का जो प्रोफाइल लिंक है, वो आपको इसी वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो बच्चों सब आज का लास्ट क्वेश्चन है ये, जल्दी से इसका आंसर कीजिए कि सबसे ज्यादा आपको वॉल्केनोज वर्ल्ड में कहाँ मिलते हैं? पूरे वर्ल्ड में मिलते हैं, कोस्ट एरिया के पास में मिलते हैं, आइलैंड के पास में मिलते हैं? चलिए मैं बता देती हूँ, उसका सही आंसर है बच्चा आइलैंड के पास। जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर मैंने आपको बताया था, तो वहां पर आपको सबसे ज्यादा विश्व के वॉल्केनोज मिलेंगे। ठीक है मानसी, रविंद्र, देव कुमार जी, बात समझ में आ रहा है सारे बच्चों को? मेरा प्लस कोर्स जीएस मेंस का इस बार प्लस कोर्स लाने वाली हूँ, ताकि आपका पूरे साल का जो करंट अफेयर्स है वो कंप्लीट हो जाए। इस महीने भी मैंने कराया है पार्ट वन, अगले महीने कराऊंगी पार्ट टू। तो जिन बच्चों ने अभी तक Subscription नहीं लिया है Unacademy का, केवल मात्र तीन सौ सत्तर रुपए प्रति माह पर आप लोग Unacademy का Subscription ले सकते हैं, ठीक है। और बहुत सारे टीचर्स से, है ना, पचास टीचर्स हैं हमारे पास पूरे UPPSC की आपकी तैयारी कराने के लिए, टॉप एडुकेटर्स हैं जो खुद एग्जाम क्वालिफाई करे हुए हैं, तो वो आपको पढ़ाएंगे। मैं साइंस एंड टेक, GS और कुछ सब्जेक्ट्स लूंगी और बाकी और बहुत सारे टीचर्स आपको मिलेंगे। तो जल्दी से जुड़ जाइए हमारे साथ। और आज का क्लास हमारा यही खत्म होता है। रविंद्र, मानसी, यशराज, देव कुमार, पीयूष तिवारी, आशदीप, समरदीप, सौरभ, वारिस अली, राघवेंद्र, सारे बच्चों को बहुत बहुत धन्यवाद हमारी सीरीज से जुड़ने का। और शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर अभी तक किसी ने भी लाइक का बटन नहीं दबाया है तो जल्दी से उसको दबा दीजिए, ताकि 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 आप लोग इसको आगे बढ़ा सके, सभी लोग हमारी निशुल्क क्लासेस का फायदा ले सके। थैंक यू सो मच बच्चे जुड़ने के लिए। अब क्लास है बारह साढ़े बारह बजे हमारा करंट का Unacademy पर फ्री वाला क्लास है, स्पेशल वाला क्लास है, आ जाइए सारे बच्चे फटाफट से, ठीक है। और उसके अलावा शाम को क्लास है सात बजे साइंस एंड टेक का यूट्यूब पर। थैंक यू सो मच बच्चा, फिर मिलती हूँ आपसे, बहुत बहुत धन्यवाद। अपना आपका दिन शुभ रहे और खुश रहिए। जय हिंद।